Hello guys, welcome back to the new video. आज हम इस वीडियो में बात करेंगे री रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन कैसे करते हैं, क्या प्रोसेस है, सब्जेक्ट कैसे चूज़ करते हैं और री रजिस्ट्रेशन का फॉर्म कैसे भरते हैं और पेमेंट कैसे करते हैं, या री रजिस्ट्रेशन हमारा कंफर्म हुआ है या नहीं हुआ ये कैसे पता करते हैं। तो ये सारी जानकारी के लिए हमारे इस वीडियो में बने रहिए शुरू से अंत तक। चलिए फिर आगे देख लेते हैं। जिन स्टूडेंट को नहीं पता है कि जुलाई दो हज़ार इक्कीस के री रजिस्ट्रेशन करवाने में हम एलिजिबल हैं या नहीं, तो वो इस वीडियो को देख सकते हैं। ये वीडियो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो हमें री रजिस्ट्रेशन कराने के लिए सबसे पहले ये स्टूडेंट पोर्टल है, इसमें लॉगिन करना पड़ेगा। इसमें अगर आपने पहले से री रजिस्ट्रेशन करवाया होगा तो इसमें अगर है तो लॉगिन कर सकते हैं, अगर यूज़र नेम पासवर्ड है। अगर नहीं है तो हम यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन में जो सबसे नीचे है न्यू रजिस्ट्रेशन, वहाँ पे क्लिक करेंगे। वहाँ पे क्लिक करने के बाद से जो सिचुएशन होगी, <clears throat> यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन में हमने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा। यानी आप यहाँ से कौन सा प्रोग्राम कर रहे हो, बी ए कर रहे हो, बी सी ए कर रहे हो, बी कॉम कर रहे हो, जो भी आप प्रोग्राम कर रहे हो वो डाल देंगे। जैसे बी ए डाल दिया यहाँ पे, बी ए प्रोग्राम। और तो उसके बाद यहाँ पे name of I D card, यानी जो आपका I D card में नेम होगा वो I D card डालना होगा। यानी कोई सा भी जो आपने प्रोग्राम है वो प्रोग्राम आपको सिलेक्ट करना है। प्रोग्राम सिलेक्ट करने के बाद I D card name select करना है। I D card name select करने के बाद जो भी स्टूडेंट का <clears throat> यानी इनरोलमेंट नंबर होता है जो इग्नू की तरफ से दिया जाता है हर स्टूडेंट को, वो इनरोलमेंट नंबर डालेंगे। और यहाँ पे ये जो टैक्स है उसको यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद ये जो सबमिट का ऑप्शन आया है, ये सबमिट के ऑप्शन में क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो ओ टी पी यानी जो हमारा ईमेल आईडी है या फिर आपके मोबाइल नंबर है उसमें एक ओ टी पी जाएगा। ओ टी पी के बाद जहाँ पे ओ टी पी डालेंगे, सबमिट करने का ऑप्शन है, सबमिट करेंगे। इसके बाद हम यहाँ पे पासवर्ड बनाए लेंगे, यानी पासवर्ड हम अभी डेमो के लिए पासवर्ड बना लेते हैं, A B C hash at the rate one two three four five. यानी ये जो पासवर्ड हमने डेमो के लिए बनाया, ये पासवर्ड हम यहाँ पे क्लिक करते हैं। इसके बाद सबमिट करते हैं। सबमिट करने के बाद यहाँ पे ये आ गया you can log in, यानी आप लॉगिन हो चुके हो। तो हमने जो यूज़र नेम पासवर्ड यहाँ पे क्रिएट किया है उसको यहाँ पे फिल करेंगे, भरेंगे। उसको भरने के बाद यहाँ पे जो कैप्चा है वहाँ पे कैप्चा करेंगे, कैप्चा भी फिल करेंगे। कैप्चा फिल करने के बाद यहाँ पे लॉगिन का जो ऑप्शन है, लॉगिन में क्लिक करने के बाद एक ऐसा ऑप्शन हमारे सामने इंटरफेस ओपन हो जाएगा, यानी बी ए जी प्रोग्राम के हैं बैचलर ऑफ आर्ट। और यहाँ पे रजिस्ट्रेशन लिखा है, रजिस्ट्रेशन जनवरी दो हज़ार इक्कीस session is enable for detail click here.
यानी आपने या मतलब इनेबल हो आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्लिक here में क्लिक करेंगे। क्लिक here में क्लिक करने के बाद ये सारी आपकी डिटेल आपके सामने ओपन हो जाएगी। यानी आप जुलाई दो हज़ार इक्कीस में सेकेंड ईयर के लिए रजिस्ट्रेशन आप बिल्कुल कर सकते हैं। यहाँ पे यहाँ पर भी आपको चेंजेस हो गया है, यहाँ पर भी चेंज होकर के यहाँ पर भी बता रहा है कि आप रजिस्ट्रेशन यहाँ से अपना कर सकते हैं। और ये सारे सेमेस्टर वाइज जो सामने आपके सामने दिख रहे हैं, तो यहाँ पे कोड दिए हुए हैं, कोर्स कोड यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद हमने पिछले वीडियो में ही हमने आपको बताया था कि आपके पास दो ऑप्शन आते हैं। पहला कि आप स्टडी मटेरियल या डिजिटली मंगवाना चाहते हैं या फिर आपको रिसीविंग स्टडी मटेरियल प्रिंटेड चाहिए। अगर आपको डिजिटल मोड पे चाहिए स्टडी मटेरियल तो पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। अगर आपको स्टडी मटेरियल जो है ना प्रिंटेड मोड में चाहिए तो उसमें आपको जितने भी फीस है उसमें आपको उतना ही पैसा देना पड़ेगा। यानी दो ऑप्शन हैं, दो ऑप्शन में से एक ऑप्शन हमें चूज करना होता है। यानी एक ऑप्शन हमने चूज कर लिया, यानी दूसरे में क्लिक कर दिया। इसके बाद यहाँ पे आता है सेमेस्टर थ्री, यानी फाइनल ईयर का जो सेमेस्टर थ्री है उसका हमें कोर्स सेलेक्ट करना पड़ता है कि कोर्स, और कोर्स कैसे सेलेक्ट करना है जो, क्योंकि कुछ कोर्स कंपलसरी होते हैं। जैसे यहाँ पे B H I C one three three history of Indian from C बारह सौ छः से सत्रह सौ सात, ये इनके लिए कंपलसरी सब्जेक्ट है। एक और कंपलसरी सब्जेक्ट है B S O C one three three sociological, यानी दो सब्जेक्ट कंपलसरी हैं, यानी इनको लेना ही लेना है, इनके बिना आपका सेमेस्टर आपका पूरा नहीं हो सकता है। इसके बाद सिलेक्ट वन, यहाँ पे सिलेक्ट वन का है कि यहाँ पे आप अपने मन के अकॉर्डिंग आप सब्जेक्ट चूज कर सकते हैं, यानी जिस चीज़ में आपको इंटरेस्ट है। यानी जैसे है B H D L A one double three, ठीक है, यानी हिंदी भाषा, तो हमने हिंदी भाषा यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया। और सिलेक्ट यहाँ पे स्किल के अकॉर्डिंग, तो यानी किस चीज़ में हमें इंटरेस्ट ज़्यादा है तो वहाँ पे हम अपना सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ भी सेमेस्टर फोर के लिए कौन सा रहेगा, यानी सेमेस्टर फोर के लिए भी दो सब्जेक्ट कंपलसरी किए गए हैं, यही B H I C one three four और B S O C one three four. अब यहाँ पे भी हमें सिलेक्ट करना है सब्जेक्ट, तो यहाँ पे हम कोई सा भी सिलेक्ट कर सकते हैं, दो में से दिए गए हैं। यहाँ से B H D L A select किया हमने, फिर यहाँ से हम सिलेक्ट कर सकते हैं कोई सा भी कोर्स जिसमें हमें ज़्यादा इंटरेस्ट हो, तो हम यहाँ पर भी कोई सिलेक्ट एक कर लेते हैं, जैसे रेडियो लेखन का हमने यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया क्योंकि रेडियो लेखन और ये चार क्रेडिट का है और पहले वाला छः क्रेडिट का है। और <clears throat> यानी क्रेडिट सिस्टम कैसे काम करता है, अगर इसके बारे में अगर जानकारी लेना तो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो का लिंक है, वहाँ से देख सकते हैं। तो यहाँ पे हमने सबमिट का ऑप्शन है, तो सबमिट के ऑप्शन में क्लिक करेंगे। सबमिट के ऑप्शन में क्लिक करने के बाद एक ऐसा इंटरफेस हमारे सामने ओपन हो जाएगा।
यहाँ पे जितने भी सब्जेक्ट आपने चूज किए हैं वहाँ ये इसका इंटरफेस सामने ओपन हुआ है। ये को क्रेडिट बता रहा है कि यहाँ फोर्टी फोर क्रेडिट हैं, जितने भी सब्जेक्ट आपने चूज किए हैं सारी यहाँ पे डिटेल है। और यहाँ पे आपके पेमेंट का है ऑप्शन कि यहाँ पे पच्चीस उनतीस सौ रुपये पेमेंट है। आप अपने क्रेडिट कार्ड के माध्यम से ये पेमेंट कर सकते हैं। अगर आपको कोई सब्जेक्ट चेंज करना है तो आप यहाँ पे जो अपडेट सब्जेक्ट में लिखा है अपडेट कोर्स सिलेक्शन, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद एक ऐसा इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आप जो भी सब्जेक्ट पहले चूज किए थे अगर उसमें चेंज करना है तो आप यहाँ से अपने सब्जेक्ट को चेंज कर सकते हैं। जो कंपलसरी है वो तो चेंज नहीं हो पाएंगे, जो ऑप्शन है चेंज करने का वहाँ पे चेंज करके फिर यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन है वहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये सब आपके सामने ओपन हो गए जितने भी सब्जेक्ट आपने चूज किए हैं। और इसके सामने सब्जेक्ट के सामने क्रेडिट भी आप ये लिखे हुए हैं और सेमेस्टर। इसके बाद पेमेंट का अगर सीन देखते हैं तो पेमेंट के दो ऑप्शन हैं, पे फीस फर्स्ट ऑप्शन एक सेकंड ऑप्शन है। अगर जैसे हम पहले वाले ऑप्शन में क्लिक करते हैं, इसके बाद पेमेंट के ऑप्शन में हम पहले क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमें ऐसा इंटरफेस हमारे सामने ओपन हो जाएगा। तो पहले credit card, debit card, E M I, तो पहले हम कार्ड्स में क्लिक करेंगे। कार्ड्स में आपको card number, expiry, C W और नेम ऑफ कार्ड, ये सारी डिटेल आपको सबमिट करनी पड़ेगी, और सी डब्ल्यू और नेम ऑफ कार्ड। और इसके बाद प्रोसीड का ऑप्शन में क्लिक करेंगे और इसके बाद बैक आएंगे। इसके बाद ई एम आई पे क्लिक करेंगे। ई एम आई ऑप्शन में दो आते हैं, एक क्रेडिट कार्ड, एक कार्डलेस ई एम आई। और नेट बैंकिंग में क्लिक करेंगे तो Axis bank, H D F C bank, I C I C I bank, State Bank के द्वारा अपना पेमेंट कर सकते हैं। अगर यू पी आई में गूगल पे, फ़ोन पे, भीम यू पी आई और पेटीएम से, अमेजोन पे से आप अपना पेमेंट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे फ़ोन पे में अगर हम क्लिक करते हैं, यानी फ़ोन पे में, और फ़ोन पे का ये जो मोबाइल नंबर है, ये मोबाइल नंबर यहाँ पे वेरीफाई करने के लिए मांग रहा है। मोबाइल नंबर को यहाँ पे वेरीफाई करेंगे और उसके बाद प्रोसीड का जो ऑप्शन है वेरीफाई का ऑप्शन, इसमें क्लिक करेंगे। इसमें क्लिक करने के बाद जो प्रोसीड का नीचे ऑप्शन है इस ऑप्शन में क्लिक करेंगे तो ये twenty nine hundred payment approve बता रहा है, यानी उनतीस सौ रुपये की पेमेंट यहाँ से हो चुकी है और यहाँ से रिक्वेस्ट कर दी गई है, यानी उनतीस सौ रुपये की पेमेंट की। और ये approve payment within चार से पाँच मिनट के बीच में ये पेमेंट अप्रूव हो जाएगी, यानी बैंक के द्वारा अप्रूव हो जाएगी। अभी थोड़ा सा इसमें टाइम लगेगा, तो इसमें हमें अभी बैक नहीं जाना है। और ये देखो प्रोसीड पेमेंट, ये यहाँ पर हो गया, पेमेंट सक्सेसफुल हो गया इग्नू ई ज्ञान कोष, यानी पेमेंट सक्सेसफुल हो गई है। तो इसके बाद हम यहाँ पे transaction was successful print receipt, यानी जो प्रिंट रिसिप्ट है वहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक here है, क्लिक here के ऑप्शन में क्लिक करेंगे तो एक ऐसा हमारे सामने इंटरफेस ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे सारी डिटेल हैं जितने भी हमने सब्जेक्ट चूज किए हैं और सेमेस्टर वाइज चीज़ें हमें सामने बिल्कुल दिखती हुई नज़र आ रही हैं। ये हम कहेंगे यानी जुलाई दो हज़ार एक, जुलाई दो हज़ार इक्कीस, जुलाई दो हज़ार इक्कीस, यानी हमने जितने भी सब्जेक्ट चूज किए हैं सारे सब्जेक्ट इसमें दिख रहे हैं, यानी हमने कौन कौन से सब्जेक्ट लिया है ये यहाँ पे सारी जानकारी हमें प्राप्त होती हुई नज़र आ रही है। और इसके बाद अगर हम अपने रिसिप्ट डाउनलोड करना चाहें तो हम यहाँ से क्लिक here में क्लिक करेंगे तो ये हमारे सामने एक ऐसा इंटरफेस सामने ओपन हो जाएगा, ऐसा एक प्रिंट ओपन हो जाएगा, प्रिंट खुल जाएगा जिसमें हमारी सारी डिटेल रहेंगी, हमने कौन सा सब्जेक्ट चूज किया है, कौन सा सब्जेक्ट लिया है, ठीक है। और इसमें <clears throat> री रजिस्ट्रेशन हिस्ट्री में जा कर के प्रिंट के लिए जो सबमिटेड प्रिंट है, प्रिंट के ऑप्शन में हम क्लिक करेंगे। प्रिंट के ऑप्शन में क्लिक करने के बाद प्रिंट में हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। प्रिंट में क्लिक करने के बाद ये यहाँ पे लिखा हुआ है री रजिस्ट्रेशन जुलाई दो हज़ार इक्कीस, एक ऐसा इंटरफेस हमारे सामने ओपन हो जाएगा, यानी हमारा <clears throat> री रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो गया है। अब इसको हम सेव कर लेंगे अपने डेस्कटॉप पे। सेव करने के बाद एक ऐसी सिचुएशन हमारे सामने ओपन हो जाएगी। यहाँ से आपका जो है री रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो गया है, री रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो चुका है। और आपका प्रिंट भी हम सेव करके आपको बता दिया कि प्रिंट कैसे निकालते हैं और कैसे सेव करते हैं। जितने S T S C category के स्टूडेंट हैं उनकी अगर पहले साल में फ़ीस नहीं लगी है तो उनके री रजिस्ट्रेशन करने में कोई फ़ीस नहीं लगेगी। तो इस वेबसाइट में आकर के अपना चेक कर सकते हैं कि कौन कौन कोर्स करने पे हमारी फ़ीस नहीं लगेगी। तो जितने भी S T S C category के स्टूडेंट हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि उनकी फ़ीस लगी है या नहीं। तो इस तरह की जानकारी के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब और शेयर करें। धन्यवाद।